इसके बाद हमारा नेक्स टेप है स्किल्स सकिल्स बह Matthew bits बहुत Iya क्यों जुरूदी है क्यों कि जैसे कि मैने आपको स्टार्ट पे बताया था के जोवी कोई जुप का एड लगता है तो तो उसमें स्किल्स requirements social climate का पहते हैं, कि seven job कर तो हम्तियी के व blessed 로र्मיץージ की हो एगार जाती है जो हम्तोगर्मिक की है कि छिर्ट होती है, जो करते हैं कि इसजे झूदिए डारी बाका जूर्त यूर्ब hatır, चाँके हम्तोष जो पहते हैं आपको searching आती है, आपको problem solving आती है, skill को add किस तरह करना है, आप यहाँ पे आए, skills में, plus के icon पे click करें, और उसके बाद वो करेगा कि आप से skill का नाम पूचेगा, कि आप जो skill add करना चाहते हैं, उसका नाम क्या है, सबसे पहले MS Office, hopefully यह सबी को आता होगा, अगर किसी को यह नही आपको मानना चले, यह skill आता है, आपको MS Office आता है, लेकिन आप MS Office में किस हद तक skill है, तो उसके तीन option है, एक तो beginner कि मुझे बस MS Office का पता है, कि यह एक software है, उसके बाद intermediate, मतलब कि एक तो मुझे यह पता है, कि यह MS Office एक software है, यह जो भी यह चीज है, इसका भी मुझे पता ह आता है, और last option है, expert, मतलब कि मुझे MS Office में आप जो भी काम दे देंगे ना, तो मैं वो कर दी दूँगा, आपको मुझे MS Office के सारी चीज़े बता है, तो मैं जो आपको recommend करूँगा, कि अगर आपको एक चीज बहुत ही अच्छी तरह आती है, तो फिर ही आप उसको expert पे लग आता है, तो that's it, आप उसको, यहाँ पे skill का नाम लिखें, जो भी आपका skill का नाम है, और उसको level stack करके save करते हैं, यह आपका skill add हो ज़ेगा, यह देखें, जैसे यह आपने skill add किया, यहाँ पे हमारा skills का tab भी fill हो गया, मतलब हमारी profile 90% complete है, उसके बाद last time रह गया है, कि language कौ कौन सी पता है, उसमें सबसे पहले आपने उर्दू तो लिखी देनी है, कि हमें उर्दू आती है, hopefully आती होगी, उसके बाद यहाँ पे expert तो वैसे मुझे भी expert level तक आती, intermediate level तक आप कर लें, कि हाँ हम इसमें conversation कर लेते हैं, उर्दू जो expert level की है, वो बस किसी किसी को ही आती है, आप यहाँ से उसका level select कर लें, कि जो भी आप उसका level कहते हैं, और save कर लें, उसके बाद मैं prefer करूंगा कि आप एक old language, उर्दू और English, दोनों ही select कर लें, और यहाँ पे पंजाबी लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो मनना है कि आप को आती है, वो बस रहने रहें, और यहाँ पे save कर लें, हमने दो languages add कर लें, अब हम एक दफ़ा ना, और यहाँ पे यह वो चीज़ है, जो मैंने आप से, और अब यहाँ से शुरू से एक दफ़ा, यह पे सारे fill होगी, एक दफ़ा page को refresh कर लें, यह चीज़ें सासा safe होती जाती है, मतलब आप refresh कर सकते हैं, और और जब हमने refresh किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं 100% profile complete हो चुकी है, हमने क्या add किया profile को complete करना बहुत ज़रूदी है, अगर आपकी profile यहाँ पे 90% वी है ना, तो आपको जो मिलने के chances कम हो जाते हैं, 10% chances कम होगी है, ठीक है, इसलिए बहुत ज़रूदी है कि आप की profile 100% complete हो और हर यह जो हम पांचों website पर जिन पर आज बात करेंगे पांचों की ही complete हों जाए है, यहाँ पे हमने क्या क्या add किया personal information add की, उसके बाद summary add की, अपनी मतलब अपना introduction, एक brief introduction दिया, उसके बाद हमने जिन projects पे काम किया हुआ था, वो add किये, यह मैंने अपने आप पे काम कि है, उसके बाद हमने हमारा experience add किया, कि हमने किन-किन जगा पे काम किया, अगर आपका अभी तक कोई experience नहीं है, तो आप Fiverr को एक अच्छी तरह यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद हमने अपने education levels को add किया, कि हमने कहा कहा से, क्या क्या education लिए हुई है, education के बाद हमने बताया क हमें कौन-कौन से skills आते हैं, और मैंने आपको बताया कि skills आपको जो जो skills आते हैं ना, मतलब आपको HTML आती है, जो भी चीज़ें आपको आती है, आपने वो जरूर जरूर एट करनी है, क्योंकि यह ही चीज़, यह main चीज़ है जो आपको job दिलवाएगी, यह क्योंकि वो match क जाएगी उसके साथ, job alert के साथ, उसकी recommendation के साथ, तो यह skills आपको जितने आते हैं, लेकिन वो skills आपको आपको नहीं आता, वो add नहीं करना, क्योंकि जब आपने कहा दिया कि मुझे ना, python भी आती है, यह कोई ऐसी चीज़ आती है, जो आपको नहीं आती है, तो जब वो आप जो प्रे रेफरेंसेज, यह भी चीज़ बहुत जरूरी है, यह किस वज़ा से जरूरी है, यह आपको, यह जो रोजी की प्रफाइल है, एक तो रोजी की जो है, रेपसाइट, एक तो आप इस पे आके job search कर सकते हैं, वो मैं आपको भी बताँगा, कि job search किस तरह करनी है, द पाल में इस पेज पे आप आजाएंगे, और बाद में फिर एंड पे आके आप देख सकते हैं, इसने यह पिर रेफरेंसेज पूछें, यह आप इसकी edit पे क्लिक करें, और यहां पिर जो जो आप जिस टाइटल के साथ चाते हैं, कि अगर कोई developer की job लगाता है, तो मुझे कोई designer की लगाता है, जोब तो उसका भी alert मुझे मिल जाए, web developer मैं चाता हूँ कि अगर कोई web developer की job लगाए, उसका मुझे alert मिले, front end developer लगाए, तो उसका मुझे alert मिले, उसके बाद आप उतनी salary का बता सकते हैं, यह ने आपको बताया कि आप उतनी ही रखें, जितनी ही आपक market value बनती है, अगर आपका start, start है, आपका entry level है, कोई आपका भी experience नहीं है, तो आप इसको 20,000 तक maximum लगाए, उससे ज्यादा ना रखें, क्योंकि फिर आपको joke मिलेगी नहीं, अगर आप 20,000 से ज्यादा लगते हैं, और आप यह skills यहां पे फिर skills आगए, यह बहुत जरूरी ह कि मैं एक next month तक सीख लूँगा, मतलब अभी आपको नहीं भी आते हैं, फिर भी आप mention करते हैं, आप सीख रहे हैं तो, ठीक है, यहां पर जो आपके skills नहीं, वो सारी mention करते हैं, कि यह यह चीज़ें मुझे आती हैं, और उसके बाद यह आखरी वही relocation लिए, मैंने आपको पहले मतलब है, अगर आप the location के लिए agree करते हैं, तो इसको click करते हैं, नहीं तो फिर इसको unclick की रहे हैं, तो इसमें दो option है, कि anywhere मतलब कि कहीं पर भी मुझे कह दिया जाए, कि याद आपके यहां पर जोग लग गई है, यहां पर आजो, हाँ मैं आजोँगा, नहीं तो एरियाज लग कर सकते हैं, अगर आप anywhere लग सकते हैं, आप सेफ कर सकते हैं, इस type की जब जो पाएगी तो आपको इसका alert मिल जाए करेगा, और last में यह CV privacy setting, यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, कि आपकी जो CV की privacy हो, वो हमेशा public रहने चाहिए, क्यों? क्योंकि अगर हम इसको private कर देंगे, तो फिर यह जो हमने सारी मैनत की है, इतनी CV 100% कम्लीट की है, इसका कोई फाइदा नहीं रहेगा, private का मतलब यह है, कि मेरे इलावा मेरी CV को, मेरी profile को कोई नहीं देख सकता, तो फिर हमारा इतना मैनत करने का फाइदा क्या होगा, तो इसका हमेशा आपने देहान रखना है, कि यह हमेशा public रहनी चाहिए, ताकि कोई भी अगर जोप देर है, कि कोई developer की जोप किसी के पास आई है, किसी को developer की जूरत है, तो वह आपकी CV देख सके, और अगर आपके skills उनकी requirement के साथ मैच करते हैं, तो आपको जोप के लिए करें, call करे हो, तो यह थी आपने profile किस तरह manage करनी है, इसमें rozi.pk में, अब यहाँ पी एक बहुत तरही अच्छा option है, कि आप यहाँ से अपनी CV को download कर सकते हैं, download करने का में क्या फाइदा होगा, क्योंकि जब हम यह बाकी सारे accounts में भी जब profile बनाएंगे ना, तो हर एक जगा option होता है कि आप अपनी CV अपलोड कर सकते हैं, जिससे ना आपकी काफी profile हग तक complete हो जाती है, तो मैं आपको prefer करूँगा, कि आप यहाँ से download कर लें, और यह आपको वैसे भी फाइदा दे सकते हैं, कि अगर आप कहीं पे interview देने चाहरे हैं, तो आपको एक आपके पास hard form ज़रून हो नीचे यह CV की, वो भी एक काफी अच्छा impression परता है, कि आप कहीं पे interview देने गए हैं, तो आपके पास एक CV की hard copy होनी चाहिए, जिसको देखके वो आपस interview ले सके, तो आप यहां से इसको download कर लें, यह आपको यहां से आपकी CV का दिखादे का template, हमारे पास यह देखें, यह यहां पर sections को set की है, और आपको कोई यहां से pattern वगदा नहीं बनाना पर रहा है, और आपकी एक अच्छी professional CV बन चुकी है, हमारे पास यह साथ में दो templates available है, यह first template है और यह second template है, और आप यहां से बटन को download पर click करेंगे, तो यह download हो जाएगी CV, यह CV download होगी, अब बात रह है कि यह नीशे जो आ रहा है, watermark इसको खतम कैसे करें, तो यह मैंने अपनी एक और वीडियो में बताया हुआ है, how to remove watermark from a PDF, आप उस वीडियो को देखके, तो यहां से यह watermark को remove कर सकते हैं, और इस तरह आपकी एक fully professional CV त्यार हो जाएगी, आप चाहें तो यह दूसरा template भी सेटप हो गई है, तो हम देखेंगे कि jobs को search किस तरह कर सकते हैं, उसके लिए हम सबसे पहले dashboard पर आप आजएंगे, झाल